मैं गोल तो सेट कर लेता हूँ, लेकिन जब उस पे काम करने की बारी आती है, उस गोल को अचीव करने के लिए कुछ काम तो करना ही पड़ेगा, अपने आप तो गोल अचीव होगा नहीं, जब करने की बारी आती है तो मैं अपना 100% नहीं डालता है, उस समय काम ही नहीं करता गोल सेट कर लिया कि पढ़ना है, आज आठ रिंटे पढ़ना है, आठ रिंटे के आठ बिनिट भी पढ़ा ही नहीं करी, होता है इसा सब के साथ होता है, तो उसके लिए क्या करें, ठीको इस अपसुलूटली सिंपल, आप लोगों को यह समझना है कि लाइफ के हर कदम पे, च आठ रास्ते पे चलने की, आपको सिर्फ इतनी सी चीज समझ दी है कि आपकी लाइफ, जो आप चाहते हो या जो आपके सपने हैं, उसके बेस पे डिसाइड नहीं होने वाली, कि आप कितने सक्सेस्फल हो गया कितने फेल होगे, वो डिसाइड होने वाली है छोटी छोटी हम क्या करते हैं, हम हमेशा कुछ बढ़ा करने की सुफते रहते हैं, कि एकदम से कुछ बढ़ा हो जाए, एकदम से कुछ बढ़ा होने लग जाए, अरे ना भाई, छोटी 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 चीज़ों पर ध्यान दो, छोटी छोटी चोटी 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 जाए मैं कम डिसीजन लेता हूँ दिन में हजार डिसीजन नहीं लेने आपके लिए लेकिन उसको पूरा अगर एक कमिट्मेंट किया आपने आपसे उस कमिट्मेंट को पूरा करता है छोटी छोटी चीज़े जो हम कर रहे हैं आप चाहे कुछ करो या ना करो दोनों ही चोईसेस हैं दोनों आपके फ्यूचर को अफेक्क करने वाली है अभी अगर आप लोग अपने खुद के कमिट्मेंट्स पूरे नहीं कर पा रहे हैं तो किसी और को दियो हुए कमिट्मेंट कि अपने आफ से बता है कि यारमें डेली एकसराइस करूवा तो तो मुझे दर्द होगा बोरीं है सब कुछ थैवें क्विट्मेंट किया ना तो पूरा करना है कि इसकी कमिट्मेंट किया है मोन warfare आट गंटे बढ़ाईगा कवी में घंटे करना डर के हार हालत में पड़़ तो चोटे commitments करो उन छोटे commitments को कूरा करते चले जाओ उन चोटे उपर अपनी रिष्पांजिविलिटी ले घमजाँ तो थीरे दीरे छोटे अपने आप का बड़े हो जाएंगे वो पदतर देखना छोड़ दो अंदर देखना शुरू करो दूसरों पर ब्लेम डालना बंद कर दो, ममी बाबा पे, दुनिया पे, इस पे, उस पे, कुछ के ओपर अपनी ही रिस्पाइबिलिटी दो. आपको जगाना, मैं जागा अपनी जिंदगी.